खबर छत्तीसगढ़ के रायपुर से है, जहां N H M M I Narayana hospital के डॉक्टरों ने इसोफेगल कैंसर से पीड़ित इकसठ वर्षीय एक बुजुर्ग की जान बचाई। जहां अस्पताल के डॉक्टरों ने जानकारी देते हुए बताया कि बुजुर्गों को अस्पताल में गंभीर खांसी, बुखार और ऑक्सीजन स्तर में गिरावट की शिकायतों के साथ लाया गया। वहीं जब मरीज की जांच की गई तो उसे ट्रेकियो इसोफेगल फिस्टुला की शिकायत मिली। बता दें कि डॉक्टरों के मुताबिक मरीज कैंसर से पीड़ित था। ऐसे में सामान्य उपचार तकनीक से इलाज संभव नहीं होने के चलते डॉक्टरों ने ए एस डी ऑक्लूडर डिवाइस तकनीक का उपयोग कर बुजुर्ग की जान बचाई।
ये एक पैलिएटिव ट्रीटमेंट है। जो इकसठ साल का एक जेंटलमैन जो हमारे पास आए थे, उनको कैंसर के लिए, खाने का नली के कैंसर की वजह से पुल थ्रू सर्जरी हुआ था और उसके बाद रेडिएशन थेरेपी हुआ था। अनफॉर्चुनेटली रेडिएशन थेरेपी की वजह से उनका जो खाने के नली और सांस का नली है, दोनों के बीच में एक छेद हो गया था, जिसको टेक्निकली हम कार्डियो इसोफेजियल फिस्टुला बोलते हैं। तो उसमें प्रॉब्लम हो रहा था, जैसे भी वो जेंटलमैन खाना खाने जाते थे वो खाना पूरा फेफड़ा में घुस जाता था और खाने के नली का जो सिक्रीशंस होता है, बाइल्स वगैरह, वो भी आके फेफड़ा में घुस जाता था। तो काफ़ी सिक थे, निमोनिया होके आए थे। तो उसको पहले वेंटिलेटर में डाल के उनको स्टेबलाइज़ किए। स्टेबलाइज़ करने के बाद उनको एक वो छेद को बंद करने के लिए हम हमारे हार्ट में एक ए एस डी डिवाइस रहता है जिसमें दो डिस्क रहता है, उसको सोचे कि उसको हम डाल के उसको बंद करें करके। नॉर्मली इस टाइप का परिस्थिति में आपको सर्जरी का ज़रूरत पड़ता है, लेकिन इस जेंटलमैन वो काफ़ी हाई रिस्क था। आ, उस टाइप का स्टेंट आता है जिसमें आइदर खाने के नली में या फेफड़ा का नली में डाल के उसको बंद किया जाता है छेद, लेकिन ये जेंटलमैन उसके लिए सूटेबल नहीं थे टेक्निकल रीजन के वजह से। तो ये एक इनोवेटिव ट्रीटमेंट हम सोचे कि आ, एक जो हार्ट में छेद बंद करने के लिए जो डिवाइस यूज कर किया जाता है, ए एस डी डिवाइस बोलते हैं, उसको डिप्लॉय करके छेद को बंद किए। चैलेंजेस ये था कि जो डिवाइस डालता है, जो जो एक कार्डियोलॉजिस्ट है, उसको डायरेक्शन चाहिए कि कैसे डाला जाए। उसके लिए आपको खाने का नली का जो ब्रोंकोस्कोपी एंडोस्कोपी होता है उसको भी देखना है, तो साइमल्टेनियसली आपको ब्रोंकोस्कोपी भी करके फेफड़ा का डॉक्टर जो है वो भी दिखाना है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, एक जेंटलमैन जिसका दो दो नली में लगा हुआ है, एक मुंह में और एक नाक में, वो सांस कैसे लेगा। तो उसके लिए एनेस्थेसिस जो है हमको एक स्पेशल टेक्निक करके दिया, जिसमें हम जो एंड सांस का नली में ट्यूब डाला था उसके अंदर हमको एक स्पेस मिला जिसमें जाके ये प्रोसीजर हम किए। तो सक्सेसफुली ये पेशेंट हम कंप्लीट किए। कल ही उसका एक महीना कंप्लीट हुआ था, जिसमें हम रिपीट ब्रोंकोस्कोपी करके देखे हैं, जो काफ़ी अच्छा वो डिवाइस काम कर रहा है।
डिवाइस होने का तीन दिन के बाद हम उनको घर भेजे थे और वो अभी नॉर्मल खाना खा रहे हैं। तीन से चार दिन के बाद घर गए थे, नॉर्मल खाना खा रहे हैं, चलना फिरना कर रहे हैं, ऑक्सीजन का मात्रा काफ़ी अच्छा मेंटेन हो रहा है और खाने के रिलेटेड जो उनको प्रॉब्लम था वो अभी और नहीं है।
तो फिलहाल के लिए इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहिए sadhna news. नमस्कार।